हेलो दोस्तो वेलकम तो देख्रेज़ दोस्तो आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ NCRT क्लास 7 जिगरोफी ठीक है इसमें पहला चाप्टर है हमारा इन्वार्मेंट आये देखते हैं इस चाप्टर इन्वार्मेंट में हम लोग क्या क्या पढ़ना है दोस्तो ये एक छोटा सा स्टोरी दिया हूआ इसके बाद में पढ़ लेते हैं ता मतलब की almost in tears when he realized that the big playground with its soft grass marigolds and butterfly is gone forever he shared his feelings with his classmates in the assembly the principal too sadly observed see how our environment is changing तो यह जो परग्राप दोस्तों यहां से लेकर यहां तक इसमें यह बताया गया कि एक दिन जब गर्मियों के चुटी के बाद रवी अपने स्कूल जाने लगा तो उसने क्या देखा कि जिस प्लेग्राउंड पर जो स्कूल के बगल में था वहां खेलता था वहां पर अब गड़े खोदे आ चुके हैं पीपूल मतलब वो सुन रहे था कि पीपूल क्या बोरे था कि यहां बिल्डिंग बनेगी बहुत सा के लिए खतम हो जाएगा उसको बहुत दुख हुआ इन दा क्लास रवी आसके टीचर वाट इस दा इन्वार्मेंट जब वो क्लास में गया तो रवी ने अपने टीचर से पूछा कि इन्वार्मेंट का मतलब क्या होता है उसके टीचर ने एंसर दिया कि वाटेवर यू सी मतलब कि जो भी आप आसपास में देखते हैं वो सभी क्या है इन्वार्मेंट मतलब जो भी आप देखते हैं जैसे क्लास रूम चेयर टेबल फिल्ड गारबेज मतलब कुछ भी आप अपने आसपास इन्वार्मेंट में देख रहे हैं वो क्या होता है इन्वार्मेंट होता जो कि environment में God gift है मतलब created by the nature और कुछ-कुछ ऐसे object हैं जो made by people जैसे roads, cars, cloths, book, building से सब क्या है? Man-made objects ठीक है? एक छोटा सा यहां देख लिए दोस्तों कि environment is, इसका environment का definition है क्या? कि environment is our basic life support system मतलब कि environment वातावरण क्या है? है हमारा basic life support system, एक ऐसा system है जो हमारे life को support करता है, इससे क्या-क्या चीज़े मिलती है? कि it provides the air we breathe, मतलब कि यह जो हवा हम लोग सांस में लेते हैं, वो कहां से आती है, environment से आती है, the water we drink, जो पाने हम लोग पीते हैं, वो कहां से आती है, environment से आती है, the food we eat, जो खाने हम लोग खाते हैं, वो कहां से आती है, environment से. and the land where we live, जिस जगह पर हम लोग राते हैं, वो से भी क्या होता है, environment से. खाने के मतलब यह होता है कि जितने भी basic चीज़े हैं, जो हमारी जरूरत के लिए हैं, जिंदा रहने के लिए जरूरत हैं, वो कहां से आती है, environment से. तो how do human beings modify this natural environment? अब यह question यहां होता है, कि कैसे human beings in environment को modify करते हैं, मतलब अपने जरूरतों के हनिसार उनको use करते हैं. The car fumes pollute the air, मतलब की जो car, bike जो हम लोग use करते हैं, इसमें से बहुत सारी दुआएं आती है, वो क्या होती है, environment को pollute करती है, water is collected in a pot, pot मतलब घड़ा, बरतन जो भी होता है, वहां पर water collect होते हैं, food is served in the vessels, food, खाना मतलब कहां थे, vessels, बरतन में दिया आते हैं, the land is used to build factories, और land क युच क्या होता है, factories बनाने में, human beings make car, human beings के के बनाते हैं, car बनाते हैं, mills, factories, and manufactured containers, this is now human beings modified natural environment, इस तरह से nature से जो भी चीज़े, natural चीज़े होती हैं, उनको modify करके, human अपने लिए कोई चीज़ को use करने, like बना देता है, उसी को बोलते है, modify natural environment, ठीक है दोस्तों, अब आगे इस chapter में, मतलब यहां देखिए, components of environment, मतलब कि environment के कौन-कौन से components होते हैं, सबसे पहले देखते है, natural, natural में दोस्तों क्या होते है, natural का तो मालूम ही आपको कि nature से जो direct आते हैं, मतलब जो nature ने हमें directly दिया है, इसको man ने नहीं बनाया, वो क्या होते है, natural resources, या natural environment, जैसे कि air, water, जिसको hydrosphere बोलते हैं, land, lithosphere, बोला जाता है, living things, biosphere, इसे भी क्या है, natural resources, अब यहां देखिए, दोस्तों, human made, मतलब कि human ने कौन-कौन से resources बनाया, environment में बनाया है, buildings, park, bridges, roads, monuments, industry, यह सभी क्या है, human made environment, अब यहां देखिए, दोस्तों, human beings, एक खुद एक बहुत अच्छा है, अब human resources, human environment में क्या क्या आते है, individuals, कोई खास व्यक्ति, family, community, religion, मतलब कोई भी धर्म, educational, economic, या political situation, इसे भी क्या है, human environment है, ठीके दोस्तों, अब यहां देखिए कि increasing मतलब कि we are there for modifying and at times even destroying our natural surroundings, the teacher replied, इसमें यह कहा रहा है कि human being ने अपनी जरूरते के हिसाब से मतलब जैसे human civilization बढ़ा, human का requirement भी दीन प्रतिन दीन बढ़ता गया, और वो requirement बढ़ने के कारण, human लोगों ने मतलब जो भी यहां के इनसान है, उन्होंने क्या किया, अपने जरूरतों के हिसाब से, इंका modify करने लगे, use करने लगे, इसके क्या होते था, कभी कभी वो destroy भी कर environment, इसके पिछला topic में आप लोगों जितने भी environment देखा, उससे आपको यह मतलब यहां पर conclusion निकला, कि जो जितने भी places है, जगह है, people है, things है, कोई समान है, nature है, जो भी चीज हमारे surrounding में, किसी भी living organism के आस-पास में से क्या बोलते है, environment, it is a combination of natural and human made phenomenon, यह क्या है, combination है, combination मतलब क्या होता है, जिसमें दोनों हो, कौन-कौन से, human made और natural resources, दोनों का combination है, environment, while the natural environment refers to both natural environment, दोनों होते है, biotic भी होते है, a-biotic भी होते है, ठीक है, तो biotic का मतलब दोस्त होता है, कि वैसे चीज़े जो living things है, ठीक है, मतलब जो living things है, living things है, उससे क्या बोलते है, biotic, और a-biotic क मतलब कोई जान परान महीं हो, उसको biotic, जिसमें जान परान हो, living हो, उससो क्या बोलते है, a-biotic, ठीक है, human environment reveals the activities, creation and interaction among the human beings, जो human environment होता है, वो क्या हम लोग को बताता है, activities, मतलब क्या वो काम कर रहे है, क्या उन्होंने बनाया, और वो कैसे, एक दूसरे से interaction, मतलब एक दू जहां देखते है, natural environment का मतलब और अच्छे से clear हो जाएगा, the land, water, air, plants, animals, comprise the natural environment, मतलब कि natural environment में क्या होते है, land भी होते है, जमीन होते है, water होते है, air होते है, plants होते है, animal होते है, मतलब ये सबी चीज़े आपको environment में मिल जाएगी, the you are familiar with the meaning of the lithosphere, lithosphere के बारे में आपको पहले अभी हम लोग अच्छे से देखते है, the lithosphere क्या होते है, the lithosphere is the solid crust or the hard top layer of the earth, मतलब कि जो भी पृत्वी की, जिस पर हम लोग चलते है, गुमते है, building बनाते है, इसका जो सबसे top layer होता है, solid crust or the hard top layer of the earth, इसका क्या बोलते है, lithosphere, मतलब कि earth का जो सबसे उपरी हिसा, सबसे उप It is made up of rocks and minerals and covered with a thin layer of soil, यह lithosphere क्या का से बनता है, rocks से पत्थरों से बना होता है, इसमें बहुत सारे minerals होते हैं, और यह मिट्टी से डखावा रहाता है उपर से, it is an irregular surface with various landforms such as mountains, plateaus, plains, valleys, it is easy, अब यहाँ यह दिखने वाली बात है कि जो land होता है, जो earth का जो सबसे उपरी हिसा होता है, यह सबी बरावर नहीं होता है पूरे वर्ल में, ठीक है, यह irregular surface है, मतब हो सकता है कहीं mountains के रूप में हो पाहाड हो, कहीं plateaus हो, कहीं पूरा दम flat हो, plains हो, valleys हो, मतब यह सबी form में वह lithosphere पायाता है, landforms are found over the continents and also on the ocean floors, मतब कि जो landform होते हैं, यह जो क्या होते हैं, मतल तो यहां देखते हैं कि lithosphere is the domain that provides us forest, मतब कि lithosphere एक ऐसा domain है, part है, जो हमको क्या क्या प्रवाइट करता है, forest, jungle को प्रवाइट करता है, यहां बहुत सारे grasslands for grazing मतलब की गाया है, वहाँ से जो भी animals उनको घास चरने के लिए, grazing करने के लिए grasslands प्रवाइट होता है, land for agriculture, यह ख wealth भी पायाते हैं, ठीक है दोस्तों, the domain of water is referred to as hydrosphere, मतलब कि वैसा domain, मतलब वैसे इससे जिसमें पानी हो, इसको hydrosphere बोलते हैं, it comprises various sources of water, इसमें बहुत सारे sources of water पायाते हैं, जैसे कि water and different types of water bodies, मतलब कि different types of water bodies, जैसे rivers, lakes, seas, oceans, it is essential for all living organism, करने का मतलब होता है, कि मतलब जितन इसमें भी water से related चीजें हैं, वो क्या होती है, hydrosphere में आती हैं, इसमें क्या क्या होता है, various sources of water, मतलब water का sources कहां कहां से आता है, different times, मतलब नदिया, जीले, समंद्रे, awesome, यह सभी क्या आते हैं, hydrosphere में, यह सभी living organism के लिए बहुत ही sensual इससा है, atmosphere, दोस्तों देखते हैं, atmosphere is the thin layer of air that surrounds the earth, मतलब प्रिथवी की जो चारों तरफ thin layer of air, हलका सा जो पतला सा layer है, air का उससो क्या बोलते हैं, atmosphere, the gravitational force of the earth holds the atmosphere around it, जो प्रिथवी की जो गुरुतवाकरसन सकती है, gravitational force, वो क्या करते हैं, इस atmosphere को अपने चारों तरफ होल्ड करके रती हैं, it protect us, मतलब की atmosphere protect us from the harmful rays, मत जो आनिकारक होती हैं, उसे हम लोगों को protect करता है, scorching heat of the sun, मतलब की सूरज की जो भीसन गर्मी होती है, उसे भी हम लोगों को atmosphere protect करता है, it consists of the number of gases in atmosphere, में बहुत सारे gases होती हैं, dust होते हैं, धूल होते हैं, water vapor होते हैं, the changes in atmosphere produces changes in weather and climate, मतलब की जैसे जैसे atmosphere change होता है, उसी weather और climate दोनों change होते हैं, plant and animals kingdoms together make biosphere, अब biosphere क्या होते हैं, मतलब की एक ऐसा system जिसमें plant और animal kingdom दोनों पाया जाते हैं, तो क्या होते हैं, biosphere और the living wall, it is a narrow zone of the earth, मतलब की एक ऐसा narrow zone है, जहां पर land मतलब की, जमीन, water और air, तीनों क्या होते हैं, एक दूसरे से intersect करते हैं, interact करते ह हैं, ठीक है, और support करते हैं, life को, मतलब सब तीनों एक दुसरे से मिले वे रहते हैं, तो दोस्तों यह था हमारा NCRT class 7, जोगर ओफी chapter 1 का first part, अगले part में दोस्तों देखेंगे, what is ecosystem और human environment के बारे में इच्छे से पढ़ेंगे, इसलिए आप प्लीज, अगला part भी जरूर द है कि इसको सब्सक्राइब करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भोलें, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद